आपके साथ मैं बूक्ता नियुक्ता के तमाम निताओं का वीडियो मैं आपको दिखा सकता हूँ जनों ने कहा है कि संबिधान को वदलने के लिए हमें 400 पार जाना ही होगा नमस्कार गोरकपुर पोश्ट देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ विक्की सिंग गोरकपुर पोश्ट के चुनावी यात्रा लगाता जारी है और इस कड़ी में अभी हम मौजूद हैं सलेमपुर लोकसबाच्षेत्र में यहां से यह जानने की कोसिस करने आया है कि आकिर इस बार 2024 के याम चुनाओं में जनता के क्या हैं मुद्दे रहने वाले हैं और जनता क्या तीसरी बार नरेंद्र मोदी को प्रधान मंत्री बनाने जा रही है या फिर गटबंधन का साथ देने वाली है इन्हीं सब मुद्दों पे चर्चा करने वाले हैं फिलहाल यह यहां पे चाइवाई पी रहे थे तो रुका गया थोड़ा सा भीड़ देखके कि भाई समझ लिया जा कि आखिर सलेमपुर की क्या मुद्द्ध होने वाले हैं और क्या जनता इस बार सोच रहे क्या नाम पड़ेगा आपका सियाम देव यादो समाजबादी पार्टी प्रदे मूलत्य विचारध्रा जो यादो होते हैं हमारी जात ही समझ वादी है हम विचारध्रा से समझ वादी के अगर इंडिया गट बंदन की सरकार आ जाती है तो राममंदीर तुल्वा दिया जाएगा इस बात में सत्त निखती है आपको तोड़ फोड़ करने में महारत हासिल है भारती जंतापाटी को समाजबादी विचार धराकी पाटी समाजबादी पाटी हो इसका कोई भी नेता तोड़ फोड़ में विश्वास नहीं करता चाहे वो मंदिर हो मस्जीद हो गिर्जागर गुर्द्वारा हो हम सभी धर्मों का आदर करते हैं और सभी धर्म के दर्म के जो जो इश्वर हैं आप रभू है इश्वर अला या का जो भी धर्मों का आधर करते हैं हम सभी धर्मों का मतलब यह है कि इंडिया गटबंदन ने जो प्रत्यासि उतारा है एक बार सांसद रह चुके हैं बस्पा से फिर उसके बाद समाझवादी पार्टी का दामन्था में एक बात बताईए हमको कि बस्पा ने यहां भीम राजभर को उता रहा है मैदान में भीम राजभर जो है आज हम गर से उनका टिकट कटा उसके बाद अब यहां से लड़ने आ है राजभर राजभर में जो वोट बैंक है वो बटने वाला है तो रमा संकर राजभर या चुनाव जीतने जा रहे हैं इसलिए ओट कोई भूजा नहीं है कि एक मुठी उनको दीजिए और एक मुठी उनको दीजिए संपूर्ण राजभर समाज ने फैसला कर लिया है कि समाजबादी पार्टी इंडिया गटबंधन के उमिद्वार रमा संक कर राजभर को युकर राजभर भाईयों का मिलने जा रहा रहा कि राजभर वाली पार्टी भारती समाजबाटी के खाते में यह वह बहुत जाती तो कुछ अलग देखने को मिलता है बारती जंता पाटी और उसके गटबंधन कांधुरूनी मामला है भारती जंता पाटी धोखेबाज पाटी है ओमत्रकास राजबर ची वशापषी हुए और वर कास राजबर जैसे कितनों को हजारों बार दोखा देच है समाजवादी पार्टी ने ओम प्रकास राजवर को उत्तर प्रदेश की राजनीत में बोलने लाइक बनाया इसलिए ओम प्रकास राजवर का उन्होंने कहा कि राहुल गांदी और अखले स्यादोवी बच्चे हैं हमको लग रहा है कि ओम प्रकास राजवर ने कोई नसा कर लिया है इसलिए उनको भारती राजनीत में अखले स्यादोव और राहुल गांदी जी बच्चे नजार आ रहे हैं राहुल गांदी का संपुन परिवार हिंदुस्तान के लिए उनके पिता उनकी दादी ने कुर्बानी दिया है उस परिवार से राहुल गांदी आते हैं और हमारे नेता अखले स्यादो जी ने पांच साल इस प्रदेश पर सासन किया और पांच साल में उत्तर प्रदेश के विकास के ऐसे पत पर ले गए हैं कि ना कोई अब तक ले जा पाया ना आने वाली दिनों में कोई लो जाए है। ले करके चंदा हम लोगों ने भी लिया होगा लेकिन हम लोगों ने साब सुतरी चबी के लोगों से चंदा लिया है। लूटने वाले लोग विदेश भाग गए इन्होंने रास्ता छोड़ दिया और इसलिए उनको विदेश भागने का मौका मिल गया। अब भी यादो है चाचा अब भी यादो है निर्माल माल भी प्रसाद निर्माल आच्छा हो भी समाज से आते हैं। हम यह कह रहे थे कि यादो जहां जादे होते हैं उस समाजवादी पार्टी तनी सत्ता गड़ा मनाती है। नहीं देखिए विचारधारे की बात है कि यह को जरूर नहीं है। वह प्रसनल अपने फाइदे के लिए भार्टी जनता पार्टी से जुड़े हैं। उनको समाजी कोई विचारधारा नहीं है, कोई समाजी सरोकार नहीं है। उनको राजनीत से दूर दूर तक कोई मतलब नहीं है। वह ब्यक्तिकत अपने लाब के लिए भार्टी जनता पार्टी से जुड़े हुए है। बाताये भारती जन्ता पार्टी जो 400 पार वाला नारा दे रही है वो 400 पार में से एक सीट यहां से निकलने वाली भारती जन्ता पार्टी आज दे रही है जो जातियां है जो 85% जनसंक्या अमरे देश की स्टी स्टी और ओवी सी की इनको खतम करने जा रही है विजेपी आज इन से दे रही है कई दिनों से तो दूसरे चरण के बाद उनके मुझ से आना ही बन दो गया चुकि बात समझे यह जो चुनाओ है यह 400 पार सरकार बनाने का चुनाओ नहीं है यह चुनाओ है देश को बच संविधान को बदलने के लिए हमें 400 पार जाना ही होगा क्योंकि इस देश का संविधान बदलना है ऐसे इसे भाजपा के बड़े नेताओं का वीडियो मैं आपको दिखा सकता हूं यह उन्होंने साब तौर पे सारोजिनिक मंच पिस कहा है कि भाजपा 400 नहीं आएगी संव संसोधान आप क्या करेंगे गरीबों कारएख्षाण हटा देंगे कि क्या हटाएगी अब सब्सक्राइब अब संसोधान क्या करना चाहते है यह पार्टी आप पार्टी तो और चल्ट जाएगा यह सी अस्टी वाला स्टी अश्टी ओवीचि यह मुसलिम वाला भी आरफ ज वह अपने लोग के लिए काम कर रही है एक तो 49 परसेंट है स्टेस्ट का मुसलमान भी उसी के 27 परेशन में हैं जब आरक्षन खतम होगा तो सबको खतम होगा क्या हिंदू क्या मुसलमान क्या सिख्या इसाइए घा updated कि सबकी खता जो जातियां है जो 85 परसेंट जनसंक्या अपर देश की की कि एंको खतम करने कर रही है वी जब चेसे अहला मुकाबला कैसे कर वाइं है किस बात का रासन 650 तो ありना है और अभी तो अजादी के 75 साल बाद भी अगर हम अपने जनता को पांच किलो रासन ही दे रहे हैं तो इसको गुड़गान नहीं करना चाहिए यह मानना थी है कि हमारे हमारा सबसे बड़ा नुक्सान है हमने यह कर दिया है कि हमने अपने लोगों को इसकाबिल नहीं बनाया कि वो पांच कि किलो रासन खरीद पाएं हमने रोजगार नहीं दिया इसलिए हमको रासन देना पड़ रहा है अगर हमने रोजगार दिया होता तो पांच किलो के बज़ाएं पचास किलो रासन खरीद लेते हैं